राजस्तान से इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग नीज निकल कर सामने आ रही है कि बाड मेर में आज पाइलेट की ये सबा हो रही है एस से पेले सचिन पाइलेट बाड मेर भी विरिंदर धाम का उद्गाटन किया वीडियो में आगे बढ़ने से पेले वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर के जिएगा अब वे कुछ देर बाद विशाल जनसबा को संबोधित करेंगे मंच पर मंत्री हेमाराम ने पाइलेट का सापा पेना कर स्वागत किया पाइलेट के साथ मंच पर कई मंत्री और विदायक भी मुझूद है राजस्तान के केबिनेट मंत्री हेमाराम चोधरी और उनकी बेटी सुनिता ने अपने भाई की याद में 25 क्रोड की लागत से ये होस्टल बनवाया है पढाई की सभी सुविदाओं से युक्तिये होस्टल बचों के लिए निसुल कुपलवध होगा गाउं और दूरदराज की डाणियों से आने वाले गरीब बच्चे यहां रेकर पढाई कर सकेंगे इसी होस्टल के उडगाटन के लिए पाईलेट यहां पहुँचे हैं इस दोरान उपमुक के मंतरी सचिन पाईलेट ने सिरी हरलाल जाट शात्रावास पहुँचे जहां पर उन्होंने स्वर्गिय हरलाल जाट की तस्वीर पर माल्यार पढ़कर सुने सर्दान जली अर्पित की और उसके बाद वन एउं परियावरन मंतरी हैमाराम चोदरी के बेटे विरेंदर चोदरी की इस्वर्ती में नव निर्मित विरेंदर धाम चात्रावास लोकार पनकारी करम में पहुँचे सचिन पाईलेट के साथ मुरारी लाल मेना विरिजेंदर ओला जी आर खटाना हरीश चोदरी दिपेंदर सिंग इंदराज सिंग, हरीश मेना विरेंदर चोधरी, मुकेश भागर, रामनिवाश गावडिया वैद प्रकाश योलंकी मैश सर्मा, समर्जीर सिंग पुर्वे विदाईक, मलिंगा गिर्राज सिंग, राजेंदर सिंग गुड़ा, किलाडी लाल बेरवा सुरे इस दोरान पाइलेट ने अपने बच्पन के दुख की बाद, बताते हुए मंत्री हेमराम चोधरी के संगर्ष की कहारी बताई, सचिन पाइलेट ने कहा, 2013 में हमारी बड़ी हार हुई थी, उसके बाद मैं अज्यक्स बना और मैंने हेमराम को निर्देशित किया, लेकिन व बड़ मेर में कोंग्रेस को बड़ी जीत मिली, सचिन पाइलेट ने किसान के संगर्ष की बात को लेकर कहा कि जिस दिन गरीब किसान का बच्चा पढ़ ली कर आगे बढ़ घर अपना हंग मागते हैं, संगर्ष करते हैं लेकिन उनने मिलता नहीं, उसके लिए उस पद पर बेटना जरूरी है, पाइलेट ने पेपर ली का जिक्र किया, साथ ही दिल्ली में पेलवानों के धरने को लेकर भी सता में बेटे लोगों पर निसाना साधा, नोजवानों को प्रतिस परदा और मोके मिलने की बात केते हुए पाइलेट ने कहा कि जब नोजवानों को मोका म नहुंगा भले ही कुछ लोगों को अच्छा लगे या बुरा लगे ब्रश्टाचार समाज को दिमक कितरे खाए जा रहा है और हम सब को इसके खिलाब लड़ना चाहिए पाइलेट ने कहा कि रजस्तान में जब पेपर लीख होता है तो तकलीप होती है क्योंकि युवाओं का सपना वरबाद होता है हमें इसे रोकना होगा पाइलेट ने जंतर मंतर प्रबेटे पेलवानों के लिए बोलते हुए कहा कि आज देश के लिए मेडल लाने वाले सड़क पर संगस कर रहे हैं ये समय हम सब के लिए उनके साथ खड़े होने का है केंदर की सरकार इंसाफ नह आद में साम को हेमरामदी से बाथ करता रहता हूं पूच्ता हूं क्या करना है मैं हेमरामदी से छला लेता रेता हूं में चाहता हूं आपका मार्गúltर्शन हमेंसा मिलता रहे और हम आपके फीचे खड़े रहें दौस्तों वीडियो को शेर चैनल को सब्सक्राइब जिरूर करें धन्यवाद